हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका MySirg.com के इस चैनल पे और मैं हूं आपका दोस्त इंस्ट्रक्टर Saurabh Shukla. हम लोग देख रहे हैं SQL की सीरीज़ और आज के लेक्चर में हम लोगों को देखना है कि कैसे हम टेबल क्रिएट करते हैं डेटाबेस के अंदर। तो हम लोगों ने पिछले लेसन में डेटाबेस क्रिएट करना सीख लिया था। उसके पहले हम लोगों ने इंस्टॉलेशन और जो बेसिक स्टफ है वो भी देख लिया था। हम वर्क बेंच पे भी काम कर सकते हैं और हम सिंपल कमांड लाइन इंटरफेस पे भी काम कर सकते हैं। मुझे हमेशा से कमांड लाइन इंटरफेस ज़्यादा बेटर लगा है, लेकिन कई लोगों को वर्क बेंच भी पसंद है। आप दोनों में से कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने पिछले लेसन में ऑलरेडी दोनों को कैसे यूज़ करना है वो बता दिया है। फिलहाल हम लोग इन कमांड्स को टेस्ट भी करेंगे, चला के भी देखेंगे और कमांड लाइन पे चला के देखेंगे। तो सबसे पहले तो मैं क्या करता हूँ, Create Table. अब ये जो कमांड है ये आज हम लोगों को कवर करनी है। तो डेटाबेस बन जाने के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है टेबल क्रिएट करना। अब टेबल कैसे क्रिएट किया जाता है उसके बारे में समझते हैं। तो देखिए, टेबल क्रिएट करने का सिंपल सा सिंटैक्स है। आप पहले लिखते हैं कमांड Create Table, और मैं पिछली क्लास में ही आपको बता चुका हूं कि ये कैपिटल या स्मॉल कुछ भी लिखा जा सकता है। यूजुअली हम कैपिटल इसलिए लिख देते हैं ताकि ये बाकी शब्दों से थोड़ा अलग दिखाई दे। तो Create Table आपने लिखा और टेबल का जो भी आप नाम रखना चाहते हैं वो आप रख सकते हैं। उसके बाद आपको लगाना है पैरेंथेसिस। पैरेंथेसिस के अंदर आपको कॉलम का नाम देना है। जो भी टेबल आप बनाते हो उस टेबल के अंदर क्या चीज़ें हैं, कॉलम्स हैं और कॉलम की कुछ हेडिंग्स हैं। तो ये कॉलम के नाम हो गए और ये उनके डेटा टाइप्स हो गए और ये उन पे अप्लाई होने वाले कंस्ट्रेंट्स हो गए। कंस्ट्रेंट हम अलग पढ़ेंगे, इसलिए आज के एग्जाम्पल्स में कंस्ट्रेंट्स को मैं यूज़ नहीं करूंगा, लेकिन आगे चल के हम यूज़ करेंगे। और ये कॉमा से सेपरेट होने चाहिए सारे। तो ये हो गया हमारा इसका सिंटैक्स। ये पैरेंथेसिस क्लोज करके आप सेमिकोलन लगा दीजिए, कितने भी कॉलम आप बना सकते हैं। सो बेसिकली टेबल क्या होती है एक बार हम लोग ज़रा उसको भी रिकॉल कर लें। आ, वैसे थोड़ा बहुत आइडिया तो अब आपको है ही क्योंकि आपने प्रीवियस क्लासेस अटेंड करी हुई हैं, बट टेबल एक्चुअल में रोज एंड कॉलम्स है। तो एक टेबल अगर आप क्रिएट कर रहे हो, सपोज करो एक टेबल आप क्रिएट करना चाह रहे हो एम्प्लॉय नाम की, ठीक है, एक एम्प्लॉय नाम की टेबल आप क्रिएट करना चाह रहे हो, तो इस टेबल का नाम आप रख रहे हो एम्प्लॉय, गॉट it. इसके अंदर आप डेटा रखोगे। तो जैसे आप किसी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में क्लास बनाते हो और उसके बाद उसके कई सारे ऑब्जेक्ट्स बनाते हो, तो क्लास के अंदर होते हैं प्रॉपर्टीज़। उसी तरीके से टेबल बनाना एक तरह से क्लास बनाने जैसा है और जो कॉलम बना रहे हो वो उसके अंदर प्रॉपर्टीज़ जैसे ही है। तो जैसे आपने एक प्रॉपर्टी लिखी एम्प्लॉय आईडी, तो आप एक एम्प्लॉय के बारे में क्या-क्या इंफॉर्मेशन स्टोर करना चाह रहे हो, तो आप उसकी एम्प्लॉय आईडी रखना चाह रहे हो, और क्या रखना चाह रहे हो, आप उसका नाम रखना चाहते हो। तो नाम के लिए आप एक बना लीजिए। इसके अलावा आप और क्या रखना चाहते हो, तो आप रखना चाहते हो एज और सैलरी। कॉलम कितने भी आप रख सकते हो, एज एंड सैलरी। आप और भी कॉलम के बारे में सोच सकते हैं, मैंने ये चार कॉलम के बारे में सोचा। तो जब हम टेबल बनाते हैं तो हम टेबल का स्ट्रक्चर बनाते हैं विदाउट एनी डेटा, यानी टेबल के अंदर कोई डेटा अभी रखा नहीं है, अभी सिर्फ टेबल बना रहे हैं। तो टेबल का स्ट्रक्चर बना दिया। तो टेबल का स्ट्रक्चर बनाने के लिए आपको क्या बताना पड़ता है, आपको बताना पड़ता है कि उसमें कितने कॉलम्स होंगे। इसके बाद जब इसमें हम डेटा रखेंगे तो इसमें रोज ऐड होती जाएंगी और हर एक रो में आपको यही चार वैल्यूज़ देनी है। एम्प्लॉय आईडी देना है, कुछ नाम देना है, कुछ एज देनी है, कुछ सैलरी देनी है। फिर अगला डेटा आएगा, अगले एम्प्लॉय का डेटा आएगा तो उसकी कुछ एम्प्लॉय आईडी होगी, कुछ नाम होगा, कुछ एज होगी, कुछ सैलरी होगी। ऐसे करके आप कितनी भी रोज़ इस टेबल के अंदर रख सकते हैं। जो एक एक रो होती है उसको हम क्या बोलते हैं, record. Each row, each row in a table, in a table is called a record. ठीक है, तो आप कितने भी रिकॉर्ड यहां पर रख सकते हो। और टेबल के अंदर टेबल की एक डेफिनेशन है। टेबल की डेफिनेशन क्या है आ, कि उसमें कितने कॉलम्स हैं। तो table definition, table definition can be described described with columns in a table and associated data types। मतलब हर कॉलम का अपना एक डेटा टाइप होगा, डेटा टाइप्स, और कंस्ट्रेंट भी हो सकते हैं, ऑल्सो कंस्ट्रेंट्स। ठीक है, तो ये चीज़ क्या है, इसको बोलते हैं स्कीमा। ठीक है, जब हम बोलते हैं स्कीमा, आपने बहुत बार ये डेटाबेस में शब्द सुना होगा स्कीमा, तो इसको हम क्या बोलते हैं, स्कीमा। तो जब आपसे बोला जा रहा है कि स्कीमा क्या है, तो बेसिकली आप टेबल की डेफिनेशन की बात कर रहे हो जो कि डिस्क्राइब होता है मेनली तीन चीज़ों से। एक, कॉलम के नाम क्या है, कितने कॉलम्स उसमें बन रहे हैं, उनके डेटा टाइप्स क्या हैं और उन पे किस तरह के कंस्ट्रेंट्स अप्लाई हो रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें अगर आप बता रहे हो तो आपने टेबल का स्कीमा बनाया। तो आप इसमें अभी डेटा रख नहीं रहे हो, अभी सिर्फ स्ट्रक्चर बना रहे हो, स्कीमा बना रहे हो। तो ये स्कीमा कैसे बनाया जाता है उसी को हम डिस्कस कर रहे हैं। तो टेबल के अंदर हमें ये एक रिकॉर्ड दिख रहा है जो हम इसके अंदर रखेंगे और उसमें जो एक एक डेटा है उसको बोलते हैं फील्ड। तो record is a collection of fields और हर एक फील्ड एक कॉलम के नीचे आने वाली है। जैसे आप कोई यहाँ पे एक रिकॉर्ड रखोगे तो एम्प्लॉय आईडी रखोगे तो वो एम्प्लॉय आईडी कॉलम में जा रहा है। तो हर बार जब एक नया रिकॉर्ड इंसर्ट करोगे टेबल के अंदर तो एक एक फील्ड एक एक कॉलम के लिए होगी। यहाँ पर नाम लिखोगे ये नेम वाले कॉलम के लिए। अब क्या होता है कि जो एम्प्लॉय आईडी जैसे पहला कॉलम है, तो इस कॉलम में जो जो वैल्यूज आएंगी हर एक रिकॉर्ड की, वो सब एक सिंगल रूल फॉलो करेंगी। यानी आपने सोचा कि ये सारे इंटीजर डेटा ही रहे तो ये फिर सारे इंटीजर ही होंगे, ये पहले कॉलम में सब कुछ इंटीजर ही होगा, ऐसा मिक्सिंग नहीं होगी। अब दूसरे वाले कॉलम में नेम है, तो आप हर रिकॉर्ड इंसर्ट करोगे तो दूसरे फील्ड क्या होगी, नेम होगा एम्प्लॉय का। तो नेम्स हैं ये एम्प्लॉय के। तो इस पे कुछ कॉमन आप रूल्स लगा सकते हो और उन्हीं को हम क्या बोल रहे हैं, कंस्ट्रेंट्स बोल रहे हैं। कंस्ट्रेंट्स का मतलब है लिमिटेशन। तो हमने कुछ लिमिटेशन लगा दी कि भाई इस पे केवल नंबर ही स्टोर हो सकते हैं, इस पे केवल स्ट्रिंग्स ही आ सकती हैं। तो इस तरीके से हम कुछ रूल्स इसमें अप्लाई करते हैं। रूल्स और भी होते हैं, जैसे कि यूनिक होना चाहिए, नॉट नल होना चाहिए, प्राइमरी की होना चाहिए, इस तरह की चीज़ें भी होंगी। तो वो हम एक एक कॉलम पे अप्लाई करते हैं। तो इसी के लिए ये सिंटैक्स था Create Table का। अब इसको हम लोग प्रैक्टिकल करके देखने वाले हैं और यहाँ पर मैं कुछ डेटा टाइप्स लिख रहा हूँ, पर इनके बारे में अभी मैं आगे बताता हूँ आपको कौन-कौन से डेटा टाइप्स MySQL में हैं। और पहले लेकिन मैं आपको ये कमांड चला के बताता हूँ ये टेबल वाली। सो, हम लोग आ जाते हैं यहाँ पर टर्मिनल पे। आप लोग विंडोज़ मशीन पे हैं तो कमांड प्रॉम्प्ट पे आ जाइए और आप MySQL को स्टार्ट कर दीजिए। MySQL को कैसे स्टार्ट करते हैं वो चीज़ आपको अच्छी तरीके से पता है, प्रीवियस लेसन में हम कर चुके हैं। तो हमें लिखना है MySQL हाइफन यू और रूट हाइफन पी। जो हाइफन यू है उसका मतलब है यूज़र, यूज़र नेम, और हाइफन पी है उसका मतलब है पासवर्ड। तो मैंने एंटर किया, वो पासवर्ड के लिए बोल रहा है, मैं पासवर्ड टाइप कर रहा हूँ। ये मैंने पासवर्ड टाइप कर दिया है और हम लॉगिन कर चुके हैं। लॉगिन करने के बाद इस तरह से माई MySQL प्रॉम्प्ट आ जाता है। अभी हमने इसमें कोई डेटाबेस बनाया है कि नहीं बनाया वो हमें चेक करना है। पहले तो स्टेटस कमांड आप चला के देख लो। स्टेटस कमांड से आपको अभी करंट स्टेटस दिख जाएगा। कनेक्शन आईडी 9 है, करंट डेटाबेस कोई सा भी सेलेक्टेड नहीं है। प्रीवियस लेसन में हमने पढ़ा था कि कोई ना कोई डेटाबेस पहले सेलेक्ट करोगे तभी आप टेबल्स पे काम कर पाओगे। बिना डेटाबेस के आप टेबल्स पे काम नहीं कर सकते। तो अभी अगर आप Create Table कमांड लिखोगे तो एरर है, अभी क्रिएट नहीं हो सकती टेबल क्योंकि आपने डेटाबेस सेलेक्ट नहीं करा है, ये बात याद रखिएगा। तो अब मैं क्या करता हूँ यहाँ पर आ, सबसे पहले तो देख लेता हूँ कि कौन कौन से डेटाबेसेस हमारे पास हैं। डेटाबेसेस, ये कमांड के बारे में पिछले लेसन में मैंने बताया था, अगर वीडियो नहीं देखा हो तो प्लीज़ आप डिस्क्रिप्शन सेक्शन में देखिए, वहाँ पे आपको Playlist का लिंक मिल जाएगा। इवन इस कोर्स में एनरोल होने का लिंक भी मिल जाएगा जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, पर आप उसमें नोट्स भी डाउनलोड कर पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारे ये चार डेटाबेसेस हैं, लेकिन पिछले लेसन में हमने समझा था कि ये चारों डेटाबेसेस प्री डिफाइंड है, हमने इनको नहीं बनाया। हम कोई डेटाबेस बनाना चाहते हैं तो उसकी कमांड क्या है, हम लिखते हैं database database sorry create database, create database और if not exist. ठीक है, वैसे आप if not exist नहीं भी लिखेंगे यहाँ पे चल जाएगा, लेकिन मैंने आपको बोला था ये लिखा करें, इसका रीज़न भी मैंने आपको पिछले क्लास में बताया था। अब डेटाबेस का नाम आप रखते हो जैसे db1, ये रख दिया, एंटर कर दिया। अब मैं फिर से लिख रहा हूँ शो डेटाबेसेस, और देखिए मैं सेमीकोलन नहीं लगाया तो वो नेक्स्ट लाइन पे बोल रहा है कि आगे और क्या लिखना चाह रहे हो, तो मैं एक्चुअल में सेमीकोलन नहीं लगाया था। अब लगा दो और एंटर कर दो, तो यहाँ पर वो db1 database दिखा रहा है। अब D B one database को सेलेक्ट करने के लिए आपको क्या कमांड सिखाई थी, यूज़ कमांड है, उसमें लिखें आप db1, तो ये आपने डेटाबेस चेंज कर लिया। स्टेटस कमांड से आप इस बात को कंफर्म भी कर सकते हैं। करंट डेटाबेस यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको db1, correct है। तो अब डेटाबेस में तो आ गए, इसके अंदर पहले से कोई टेबल्स बनी है नहीं, कभी भी कभी भी आप नया डेटाबेस बनाते हैं तो उसमें पहले से कोई टेबल हो ही नहीं सकती। फिर भी कमांड चला के हम देख लेते हैं Show Tables, और आप देखें यहाँ कोई भी टेबल नहीं है, इसलिए एम्प्टी सेट बोल रहा है। अब मुझे यहाँ पे टेबल क्रिएट करनी है, तो जैसा कि हमने कमांड सीखी, सबसे पहले लिखेंगे Create Table. अब टेबल का आप जो भी नाम रखना चाहते हैं वो नाम रख सकते हैं, जैसे हमने यहाँ पर रखा एम्प्लॉय। देखो इसके बाद ज़रूरी नहीं है कि जैसे मैंने सिंटेक्स सिखाया अलग अलग लाइन में लिखने का, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, आप एक ही लाइन में पूरा लिख सकते हैं, बट ऑब्वियस ही बात है वो रीड करने के हिसाब से बहुत अच्छा आइडिया नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पे पैरेंथेसिस लगा रहा हूँ। लिख इसके आगे भी सकता हूँ, पर मैं एंटर प्रेस करूँगा। एंटर प्रेस करूँगा क्योंकि मैंने सेमीकोलन नहीं लगाया है, इसका मतलब है कि अभी कमांड एंड नहीं हुई है, वो मुझे फिर से आगे प्रॉम्प्ट देता है कि आगे कंटिन्यू करें। तो अब मुझे यहाँ पे कॉलम के नाम लिखना है, क्या कॉलम का नाम लिखना होगा, तो जैसे मैं पहला कॉलम बनाना चाहता हूँ EMPID। जैसे आप किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में पहले डेटा टाइप लिखते हैं फिर उसका वेरिएबल बनाते हैं, यहाँ पर उल्टा होता है, यहाँ पे पहले वेरिएबल लिख रहे हैं फिर डेटा टाइप लिख रहे हैं। तो ये जो वेरिएबल है EMPID एक्चुअल में कॉलम नेम है, तो यहाँ पर मैं इसका डेटा टाइप लिख रहा हूँ इंट। इसके बाद मैंने लगाया कॉमा, और फिर मैं दूसरा डेटा, दूसरा वेरिएबल बनाऊंगा, दूसरा कॉलम का नाम बनाऊंगा जो कि है नेम, और इसके लिए मैं ले लेता हूँ varchar। अभी डेटा टाइप के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ 255, that means maximum 255 characters length name की हो सकती है। फिर तीसरा है एज। एज के लिए भी मुझे नंबर ही रखना है तो मैं इंट लिखूंगा। और चौथा चौथा वेरिएबल हम बनाना चाह रहे हैं सैलरी। सैलरी में हम रखना चाहते हैं फ्लोट। अब फ्लोट में मैं यहाँ पर एक सिंगल वैल्यू देने वाला हूँ। इसके मायने क्या है, अगर मैं वैल्यू को 0 से 24 के बीच में देता हूँ तो वो फ्लोट वेरिएबल होगा, और अगर 25 से 53 के रेंज में देता हूँ तो फिर वो डबल वेरिएबल हो जाएगा। तो यहाँ पर बस उस वैल्यू से डिसाइड करना है। तो यहाँ पर जो वैल्यू मैं दे रहा हूँ वो लेंथ को भी बताएगा। तो मैं यहाँ पर जैसे लिख देता हूँ ट्वेंटी, that means कि ये फ्लोट है, पर ट्वेंटी बहुत ज़्यादा है, मेरे ख्याल से टेन भी सफिशिएंट होगा। तो ये टेन मैंने लिख दिया। अच्छा, इसके बाद क्योंकि मुझे और कोई कॉलम नहीं बनाना है इसलिए कॉमा नहीं लगा रहा हूँ, और फिर पैरेंथेसिस क्लोज कर रहा हूँ जो सबसे पहले एम्प्लॉय के जस्ट बाद आपने लगाया था, और सेमीकोलन लगा रहा हूँ। अब मेरा स्टेटमेंट एंड हुआ है, आप देख सकते हैं क्वेरी ओके, मतलब कोई दिक्कत नहीं है। अब इस बात को कंफर्म करने के लिए कि क्या ये टेबल बन चुकी है, मैं लिखता हूँ Show Tables. हम लोग ऑलरेडी DB1 database में हैं और उसके अंदर ये एम्प्लॉय नाम की टेबल बन गई है। अब अगर आप ये जानना चाहते हैं कि ये जो टेबल है इसका स्ट्रक्चर क्या है, अभी इसके अंदर हमने डेटा कुछ भी नहीं रखा है, लेकिन इसका स्ट्रक्चर क्या है ये जानना चाह रहे हैं, तो आप कमांड लिखेंगे डिस्क्राइब और टेबल का नाम लिख दीजिए DB1, sorry employee, DB1 तो डेटाबेस है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि इसका पूरा डिस्क्रिप्शन आपके सामने है। फील्ड बता रहा है कितनी है, मतलब एक एक कॉलम क्या होगा, उसके नीचे फील्ड आएगी ना, तो EMP ID है, उसका डेटा टाइप क्या है, है ना, उसमें फिर कंस्ट्रेंट की इंफॉर्मेशन भी है कि नल रख सकते हैं क्या, तो हाँ नल वैल्यू अलाउड है, by default null value allowed होती है। की कोई अप्लाई करी आपने, प्राइमरी की फॉरेन की वगैरह नहीं अप्लाई करी तो वो ब्लैंक दिख रहा है। बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या जाएगी, अगर कभी मैं रिकॉर्ड रखता हूँ पर उसमें सफिशिएंट वैल्यूज़ नहीं प्रोवाइड करता हूँ तो बाय डिफ़ॉल्ट उसमें क्या जाएगा, तो बाय डिफ़ॉल्ट नल जाता है। और एक्स्ट्रा कुछ और बात है तो वो, तो इतनी बातें ये डिस्क्रिप्शन में बताएगा। अब आपको इससे ये समझ में आ जाएगा कि टेबल में कितने कॉलम्स हैं और कैसा उसका स्ट्रक्चर है, इतना सफिशिएंट है। इसके बाद आप, आप टेबल में डेटा रख सकते हैं, जो कि हम आगे के लेसन में देखेंगे, लेकिन अभी के लिए हमें ये समझ में आ गया टेबल कैसे क्रिएट करना है और उसको उसका डिस्क्रिप्शन कैसे देखना है।
अब हम बात कर लेते हैं डेटा टाइप्स की। तो क्या-क्या डेटा टाइप्स हैं? जैसे अभी हम डेटा टाइप लिख रहे थे इंट, तो इंट एक डेटा टाइप है, आप इंट भी लिख सकते हो और इंटीजर भी लिख सकते हो, दोनों अलाउड है। और इसके बाद ऑप्शनली आप पैरेंथेसिस में उसका साइज बता सकते हो कि कितनी लेंथ का इंटीजर हो सकता है। बाय डिफॉल्ट जो इंट लिखते हो आप, उसमें ये रेंज का डेटा रखा जा सकता है, तो काफ़ी बड़ी रेंज है। अगर आप बोलते हो कि नहीं मुझे थ्री डिजिट का ही नंबर रखना है, तो आप यहाँ साइज में थ्री लिख सकते हो। तो आपने इंट लिखा, पैरेंथेसिस लगाया, थ्री लिख दिया, ऐसा भी लिख सकते थे। बिग इंट होता है जिसकी रेंज काफ़ी बड़ी है, और मीडियम इंट होता है जिसकी रेंज थोड़ी कम है, और स्मॉल इंट भी होता है जिसकी रेंज और काफ़ी कम है। तो ये इंटीजर वैल्यूज़ को रखने के लिए हमारे पास डेटा टाइप्स हैं। इसी तरीके से हमारे पास बूल डेटा टाइप भी है, बूलियन भी डेटा टाइप है, दोनों सिनोनिम है, मतलब जो काम इसका है वही काम इसका है, आप दोनों में से कुछ भी लिख सकते हैं। इसकी वैल्यू क्या रहती है, अगर ज़ीरो रख रहे हो तो वो फॉल्स है और नॉन ज़ीरो वैल्यू रख रहे हो तो ट्रू है। काफ़ी सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में यही कॉन्सेप्ट है। अब या फ्लोट आप लिखते हो, फ्लोट का एक और वर्जन है, जैसे फ्लोट और सॉरी फ्लोट में आप हम्म, कुछ डेटा लिखते हो और उसके बाद फिर लिखते हो, दो वैल्यूज़ लिखते हो। तो ये क्या बता रहा है, ये टोटल नंबर ऑफ डिजिट्स बताता है और ये बताता है पॉइंट के बाद कितनी डिजिट्स होंगी। ये जो स्टाइल है अब डेप्रिकेट कर दिया गया है MySQL के एट्थ वर्जन से, तो आगे के वर्जन्स में शायद ये रहेगा ही नहीं, इसलिए बेटर है हम इसको यूज़ ही ना करें। तो आप इस वाले वर्जन को यूज़ करें जिसमें एक ही वैल्यू हम लिखते हैं, जो कि बेसिकली मैंने बता ही दिया था ज़ीरो से ट्वेंटी फोर है तो फ्लोट है, और अगर ट्वेंटी फाइव से फिफ्टी थ्री है तो डबल है। फिर हमारे पास डबल भी है इस तरीके का, लेकिन इसको भी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, अकेले इससे काम हो जाता है। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट कुछ और डेटा टाइप्स देखिए, जैसे कैर डेटा टाइप है, इसके अंदर आप साइज़ बता सकते हो। बेसिकली ये कैर सिंगल कैरेक्टर के लिए नहीं है, ये स्ट्रिंग के लिए ही है। आप जब स्ट्रिंग रख रहे हो तो वो किस लेंथ की होगी, जैसे मान लीजिए नाम आपने कहा कि टेन कैरेक्टर्स का हो सकता है, तो आपने कैर में टेन लिख दिया, लेकिन इसके साथ दिक्कत क्या है, ये फिक्स लेंथ की है, तो मतलब आपने अगर टेन बोल दिया तो टेन से ज़्यादा नहीं होगा, कम नहीं होगा। तो आप इसलिए यूज़ करते हो वेर कैर को। वेर कैर को यूज़ करते हो मतलब वेरिएबल लेंथ का है ये, वेर कैर मतलब वेर मतलब वेरिएबल, तो वेरिएबल लेंथ का है मतलब इसकी लेंथ ग्रो श्रिंक हो सकती है। तो यहाँ पर जो साइज़ आप बताते हो वो साइज़ मैक्स साइज़ होता है कि भाई आपने यहाँ पे लिख दिया ट्वेंटी, तो जो स्ट्रिंग आप एंटर करोगे वो ट्वेंटी कैरेक्टर से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए। तो वेरिएबल लेंथ रहती है, इसमें ज़ीरो से six five five three five characters तक आ सकते हैं। फिर टेक्स्ट, इस, ये इसी तरह का है टेक्स्ट भी, इसमें भी मैक्स लेंथ आप six five five three five तक दे सकते हो। टाइनी टेक्स्ट है जिसकी मैक्स लेंथ इतनी है, मीडियम टेक्स्ट है जिसकी लेंथ इतनी है, लॉन्ग टेक्स्ट है जिसकी लेंथ इतनी है। मतलब आपको जैसी स्ट्रिंग रखनी है उसके हिसाब से आप डेटा टाइप चूज़ कर सकते हो। फिर हम डेटा टाइप्स बात कर रहे हैं एनम की। एनम यूजुअली यूज़ होता है एन्यूमरेटर के लिए, जिसके अंदर हम कुछ वैल्यूज़ रखते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने कहा एम्प्लॉय में हमें एक कॉलम बनाना है डेजिग्नेशन, डेजिग्नेशन कॉलम है और इसकी जो पॉसिबल वैल्यूज़ हैं वो पहले से ही कुछ दो तीन वैल्यू में से एक हैं। जैसे हो सकता है मैनेजर हो, हो सकता है इंजीनियर हो, इस तरह से कुछ। तो मैंने क्या किया, मैंने इसका डेटा टाइप लिखा एनम और एनम के अंदर मैं एक एक वैल्यू बता रहा हूँ कि क्या लिख सकते हैं, मैनेजर लिख सकते हैं, ठीक है। फिर कॉमा लगा देता हूँ, और क्या लिख सकते हैं, तो मैंने कहा इंजीनियर लिख सकते हैं, ठीक है। ऐसे और भी आप जितने सोच सकते हैं सोच लीजिए। तो ऐसे करके आपने जो लिख दिया यही वैल्यूज़ इस वेरिएबल के अंदर आ सकती है, यानी इस कॉलम में इन्हीं दोनों में से कोई वैल्यू आ सकती है। तो ये एन्यूमरेटर का काम होता है। अब एन्यूमरेटर में ऐसी कितनी वैल्यूज़ लिखी जा सकती हैं, तो six five five three five values लिखी जा सकती हैं। तो काफ़ी सारी वैल्यूज़ हैं जो एक एन्यूमरेटर में आ सकती हैं। इनका भी यूज़ होगा, बहुत जगह यूज़ होता है, तो एन्यूमरेटर हम लिख सकते हैं। इससे क्या होता है कि जो हमने वैल्यूज़ परमिट करी हैं वही वैलिड वैल्यूज़ हैं, वही जा सकती हैं उसके अंदर। फिर हमारे पास डेट डेटा टाइप भी है जिसमें हमें डेट रखनी होती है। तो उसका फॉर्मेट ये रहता है कि पहले ईयर होता है, फिर मंथ होता है, फिर डेट होती है। और यहाँ पर फॉर्मेट कैसा रहेगा, फॉर्मेट तो ये बता ही दिया। इसमें जो वैल्यूज़ रहेंगी मंथ की, ये ज़ीरो से लेकर सॉरी वन से लेके ट्वेल्व तक रहेगा, और डेज डेट जो हो सकती है वो हो सकती है वन से लेकर थर्टी वन तक। फिर डेट टाइम, डेट और टाइम का कॉम्बिनेशन है। अगर आप इस तरह से वैल्यू रखना चाह रहे हो जिसमें डेट और टाइम दोनों आ जाए, जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति ने मैसेज किया या पोस्ट करा, तो वो किस डेट को किया और किस टाइम को किया, ये इन्फॉर्मेशन हम कैप्चर करना चाह रहे हैं, तो हम इस फॉर्मेट में लिखते हैं। अगर टाइम चाहिए तो केवल टाइम के लिए ये फॉर्मेट है, ये कोलन से सेपरेटेड है डेटा। ईयर अकेला लिखना चाह रहे हो तो वो भी, लेकिन ये फोर डिजिट का ईयर ही एक्सेप्ट करता है, जिसकी पॉसिबल रेंज ये होगी। टू डिजिट का ईयर ये अब एक्सेप्ट नहीं करता है, MySQL में पहले एक्सेप्ट होता था, अब नहीं होता है। तो ये हो गया डेटा टाइप। फिर अगर मान लीजिए जो टेबल हमने बनाई है अब हमें उसकी ज़रूरत नहीं है, उसको हटाना है, तो हम क्या कर सकते हैं, हम लिख सकते हैं Drop Table और टेबल का नाम। बहुत ही सिंपल है, मतलब आपने लिखा Drop Table और एम्प्लॉय, बस इतनी कमांड चला देने से वो टेबल हो जाएगी डिलीट। मैं टेबल को डिलीट नहीं करना चाह रहा इसलिए कमांड लिख के नहीं बता रहा हूँ, पर आप चला के देख सकते हो। बाकी यहाँ पे तो मैंने लिख ही दिया है कि आपको क्या लिखना है। तो इस तरीके से आप टेबल में से टेबल को ही डिलीट कर सकते हो। तो टेबल को डिलीट करने के लिए डिलीट कीवर्ड यूज़ नहीं होता, ड्रॉप कीवर्ड यूज़ होता है। ये स्ट्रक्चर को डिलीट कर रहा है। ऑब्वियसली बात है कि अगर टेबल के अंदर पहले से कुछ डेटा होगा तो वो सारा का सारा वैनिश आउट हो जाएगा। तो कभी भी आप इस कमांड को चलाएं तो बहुत सोच समझ के चलाएं, क्योंकि टेबल एक बार डिलीट हो गया तो वो रिकवर नहीं हो रहा। अब ये सारी चीज़ें हमको समझ में आ गई हैं, टेबल्स कैसे शो करते हैं वो भी हमें समझ में आ गया है। अब बारी है डेटा को टेबल में रखने की और उसको एक्सेस करने की, यानी डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज सीखने की, और ये सब हम अपने अगले लेसन से स्टार्ट करेंगे। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही है। इनफैक्ट आप लोगों के कमेंट्स मैं रीड करता हूँ और आपका उत्साह देखते ही बन रहा है। मुझे काफ़ी खुशी है कि आपको ये सीरीज़ इन डेप्थ चाहिए थी और वो चीज़ आपको यहाँ मिल रही है। इस सीरीज़ को आप मिस मत करिए, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत सारा कंटेंट इसके अंदर मिलने वाला है। तो ये एब्सोल्यूट बिगिनर स्टार्ट कर सकता है, लेकिन काफ़ी एडवांस लेवल तक हम इसको ले जाएंगे। फ्री कोर्स है, नोट्स डाउनलोड करना है डिस्क्रिप्शन में देखिए, प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में देखिए, और भी अगर आपको मेरे से बात करनी है तो कंसल्टेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो just read the description of this video so that you will come to know about many things about MySirg. इसके अलावा मैं हर संडे को लाइव आता हूँ यूट्यूब पर रात को 9 बजे। आप उसमें भी मेरे से बात कर सकते हैं, अपने सवाल पूछ सकते हैं और बहुत सारे MySirg से रिलेटेड अपडेट्स भी मैं संडे को देता हूँ। तो ये सब जानकारी आपको मिलती रहे, आप इस चैनल को Subscribe कर लीजिए सो that कुछ भी इंफॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, अगले लेसन के साथ फिर मिलेंगे। Thank you, good bye.